Hello guys, welcome back to Be the Topper. This is part 3 of chapter 4 What is Financial Planning of class 9th Financial Markets Management. तो इससे पहले हम इस चैप्टर के दो पार्ट्स कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो उसको देख लीजिए। और गाइस अगर आपको इन सब चैप्टर्स के नोट्स चाहिए तो आप मेरे Telegram channel पे ज्वाइन हो सकते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे आने वाली वीडियोस आपको आराम से मिल सकती हैं अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लेंगे। ठीक है, तो अभी हम शुरू करने वाले हैं आज का वीडियो। और अगर आपने पुराना वीडियो नहीं देखा है तो गाइस देख लो, बहुत अमेजिंग तरीके से बनाए गए हैं सारे वीडियोस और आपको बड़ा मज़ा आएगा उसको जब समझोगे तो। ठीक है, तो अभी हम आ जाते हैं इस पर जो कि हम बात करने वाले, क्योंकि हम स्मार्ट गोल की जो बात है वो पिछली वीडियो में कर चुके हैं। ओके, तो अभी हम बात करेंगे कि स्मार्ट गोल के टाइमलाइंस क्या होते हैं। ठीक है, कि कैसे गोल्स को किन किन फेजेस में बांट के बनाना चाहिए, कि एक छोटे गोल होते हैं, एक इंटरमीडिएट गोल होते हैं एंड एक Long term गोल होते हैं। ठीक है ना, तो सबसे पहले होता है short term goal planned to achieve within a day और अ वीक और अ मंथ। एक डे में करना है, एक वीक में करना है, एक मंथ में करना है और विद इन थ्री मंथ्स। ठीक है, short term goals have a time frame of up to 3 months. Example, to save rupees 200 by the first of next month so I can take my friend out for a movie. है ना, मतलब एक दिन के लिए, एक वीक के लिए, एक मंथ के लिए या फिर तीन मंथ तक आप जो भी गोल्स बनाते हो उसको हम short term गोल्स कहते हैं। ठीक है, जो हमारा नेक्स्ट है टाइम के अकॉर्डिंग अगर हम देखें that is an intermediate term. ठीक है, उसमें क्या होता है, goal planned to achieve in few months or within a year. Intermediate goals take place between 3 months and 1 year. यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या था कि आप 3 मंथ तक कर सकते हो। ठीक है, और यहाँ पे क्या है, आप 3 टू 1 ईयर कर सकते हो, 3 मंथ टू 1 ईयर, है ना, जो इंटरमीडिएट गोल होते हैं उसमें हमें एग्जाम्पल क्या दिया है इन्होंने, example to save rupees 200 every month for the next 4 years to buy, oh sorry, months to buy a new T-shirt और ट्राउजर। ये क्या बोल रहे हैं कि एग्जाम्पल है कि आपको हर मंथ 200 रुपये बचाने हैं ताकि अगले 4 महीने में, अ-, अ-, जब 4 महीने के बाद जो टाइम आएगा उसमें मैं एक नया टी शर्ट और एक ट्राउजर अपने लिए खरीद लूँ। ठीक है, तो ये हो गया है 3 महीने से 1 साल के बीच का जो टाइम होता है उसको हम बोलते हैं इंटरमीडिएट टर्म। तीसरा हमारा टॉपिक है Long term. Long term मतलब कि वो गोल जो कि एक साल के बाद के लिए प्लान किए जाते हैं, कि मतलब उनको एक साल से ज़्यादा का टाइम रख के बनाया जाता है। Long term goals are more than a year, ठीक है ना। Those long term goals require patience to achieve and a willingness to give up, giving up, give up something you want now in return for something better later. ये क्या बोल रहा है कि ये जो Long term goals होते हैं ये बहुत ही पेशेंस डिमांड करते हैं कि मतलब कि आपको बहुत ही धैर्यवान होना चाहिए कि आप एक साल तक किसी चीज़ का इंतज़ार कर सको, है ना, कि आपको एक साल लगाना पड़ेगा किसी चीज़ में और उसके बाद जाके, और वो भी तब आपको आपका गोल कब अचीव होगा, जब आपने अपने गोल को ठीक तरीके से इम्प्लीमेंट किया होगा और अगर बीच में कोई प्रॉब्लम आ रही होगी तो आपने उसको मॉडिफाई किया होगा, उसको मॉनिटर किया होगा, तब इतने long term goal, long term के बाद आप अपने गोल को अचीव कर, कर पाओगे। एग्जाम्पल इसमें क्या दे रखा है कि यहाँ पर एग्जाम्पल दे रखा है कि to save rupees two thousand per year for the next four years to buy a hi fi music system. मतलब आपको अगले चार सालों तक हर साल दो दो हज़ार रुपये जमा करने हैं और चौथे साल तक आपके पास आठ हज़ार रुपये हो जाएंगे और आपको एक बड़ा सा अच्छा खासा म्यूजिक सिस्टम खरीदना है, ठीक है ना। अब जो हमारा पहला दूसरा टॉपिक है, दूसरा स्टेप है, वो है स्टेप टू, जिसमें हम बात करते हैं एनालाइज information की। हमारा पहला गो, जो टॉपिक था, जो पहला स्टेप था, वो क्या था, setting goals, that how to set a goal, जिसमें हमने पढ़ा कि हमको SMART गोल बनाना चाहिए। स्मार्ट में क्या आ जाता है, specific, measurable, attainable, realistic, time bound, है ना। ये सब मैंने आपको पढ़ा दिया पिछले वीडियो में। तो अभी हम बात करने वाले हैं अपने स्टेप टू की, that is analyse information. अब हमें information को एनालाइज करना है, तो करते हैं, पढ़ते हैं इसको। The second step in the financial planning process is to evaluate information about yourself. Let's start with where you are now. How do you get money? जैसे कि मान लो कि आपको अगले पाँच सालों में एक बड़ी सी कार खरीदनी है, ठीक है, तो हम उसकी information को एनालाइज करेंगे कि आप, let's start with where you are now. आप अभी कहाँ पर हो, that means अभी आपके पास क्या है। How do you get money, आगे का मनी आपको कैसे मिलेगा। Do you receive an allowance, आपको क्या कोई अलाउंस मिलेगा। How much do you get each week, आपको एक हफ्ते में मान लो पॉकेट मनी या फिर आपको एक मंथ में पॉकेट मनी जो मिलती है उससे करोगे। How much do you spend on each week, आप एक एक मतलब ये तो स्पेंड की बात हो रही है ना, मतलब अगर हम, अगर हमारे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग लेकर चलें तो आपको ये बताना होगा कि मैं, अ, बेसिकली कितना कितना पैसा जमा करूं हर महीने, हर हफ्ते, हर छः महीने पे, ताकि अगले पाँच साल के बाद, अगर पाँच साल के बाद मैं देखूं तो मेरे पास एटलीस्ट पंद्रह या बीस लाख रुपए हों, या फिर मतलब जितने की भी आपको गाड़ी खरीदनी है, एक करोड़, दो करोड़ या फिर पाँच लाख, जितने की भी, है ना, या फिर आप दो हज़ार रुपये की साइकिल ही क्यों ना खरीदना चाहते हो, बट उसके लिए भी आपको इन्फॉर्मेशन को एनालाइज करना है। What you normally spend your money on, आप अपनी मनी को नॉर्मली स्पेंड कैसे करते हो, कहाँ करते हो। Answers to question like these help pinpoint where you are financially. It helps you to understand your financial resources so that you can plan your next step. मतलब कि अगर आप अपनी इन्फो को, आपके पास जो भी इंफॉर्मेशन है उसको प्रॉपरली एनालाइज करते हो तो आपको अपना फाइनेंशियल रिसोर्स पाने में हेल्प हो, होगी, ठीक है। बट यहाँ पर, यहाँ पे फाइनेंशियल रिसोर्स लिखा है, बट अगर आप बात करें अपने ही गोल की, जैसे आप लोग अभी class 9th में हैं तो अभी आपके कुछ परसेंटेज के गोल होंगे क्लास टेंथ के लिए, क्लास ट्वेल्थ बोर्ड्स के लिए, तो आप उनको कैसे अचीव करोगे, उसको भी, उसके लिए भी ना आपको इन्फो को एनालाइज करना पड़ता है कि भाई देखो अभी मैंने इतना सिलेबस कर लिया है, इतने टॉपिक्स बचे हैं, इतने टॉपिक, ये वाला चैप्टर का ये वाला पार्ट मेरा बचा है, या फिर इस क्वेश्चन का मुझे दोबारा से रिवाइज करना है, या फिर इसका मुझे टेस्ट देना है, ठीक है ना, ये सारी इन्फॉर्मेशन होती है। अब आ जाते हैं अपने Step 3 पे, जो होता है क्रिएट a plan. मतलब now you will have to create a plan for to achieve your particular goal जो कि आपने सेट किया है। Once you have the information available to you as to where you stand in terms of your finances today, you can match your resources with your goals. ये बोल रहे हैं कि एक बार अगर आपने अपनी information जो भी आपको अवेलेबल है अपने फाइनेंसेस के बारे में, अगर आपको वो मिल गई है तो आप क्या कर सकते हो, अपने रिसोर्सेज को जल्दी अचीव कर लोगे, अपने, अपने रिसोर्सेज से अपने गोल्स को जल्दी अचीव कर लोगे। Do you have enough money with you to meet your goal? कि आपके पास, आ, क्योंकि देखो we are talking about financial planning, तो यहाँ पे ज़्यादातर मनी मनी की बात होगी, है ना। तो क्या आपके पास इतना पैसा है कि अपने गोल को आप पालो, उसको अचीव कर लो, whether it is the new T shirt और ट्राउजर्स और going out for a movie. If not, what you need to do? अगर आपके पास इतना पैसा नहीं है तो आपको क्या करना है, आपको कहाँ से पैसा लाना है, कितना पैसा लाना है। What are you, what you are facing is a situation of limited resources, right? सबके पास लिमिटेड रिसोर्सेज ही तो होते हैं, एंड जो वांट्स होती हैं वो अनलिमिटेड होती हैं, इसीलिए हमको प्लानिंग करनी पड़ती है, चूज करना पड़ता है। So what do you do? It, it is time to make some financial decisions and formulate a plan. अब ये वाला जो टाइम है when we have limited resources and unlimited wants, अभी हमें क्या करना है? Let's say you have two goals. इन्होंने हमें दो गोल्स दे रखे हैं। Goal A, to save rupees 300 by the first of next month to buy a game box. आपको अगले महीने की पहली तारीख को, पहले फर्स्ट को एक गेम बॉक्स खरीदना है, ओके, जो कि 300 रुपए का आएगा। तो ये है हमारा गोल ए।
गोल बी क्या है? To save rupees nine hundred within the next three months to buy a sports shoe. आपको स्पोर्ट्स के शूज़ खरीदने हैं या फिर आपको एक शू भी खरीदना है अगर, तो वो नौ सौ रुपये का आएगा, ठीक है। तो आपको अगले तीन महीने के बाद उसको खरीदना है। तो आपको इन्होंने दो गोल दे रखे हैं कि आपका पहला जो गोल है उसमें आपको चाहिए रुपीज़ थ्री हंड्रेड, जो आपका दूसरा गोल है उसमें इनको चाहिए नौ सौ रुपये, है ना। तो चलो देखते हैं क्या करते हैं ये लोग। From analyzing the information available with you, you would know where you stand financially today. अब देख लो भाई, आपको पता है कि आपको इतने इतने पैसे चाहिए। एंड देखो सबसे पहले आपने प्लान, आपका प्लान, प्लान एकदम, आपका जो गोल है वो एकदम सेट है कि आपको गेम बॉक्स चाहिए, आपको स्पोर्ट्स का शू चाहिए। Okay, you have set your goal कि आपको भाई क्या करना है, है ना। अब आपने इंफॉर्मेशन को भी एनालाइज कर लिया है कि मुझे अगले महीने की, मतलब कि एक जो तारीख होगी उसमें मुझे, अ, खरीदना है, मेरे को तीन सौ रुपये चाहिए। और अगर आपने प्रॉपरली एनालाइज किया है तो आपको ये भी पता चल गया होगा कि आपके पास कितने पैसे हैं और जो नहीं है वो कैसे आएंगे, how much money you have, how much you can save etcetera, right. Now you would have to decide if you are able to achieve both the goals और जस्ट वन गोल। अब आपको ये, ये बात डिसाइड करनी पड़ेगी कि आप एक गोल को अचीव कर पा रहे हो या फिर दोनों गोल को अचीव कर पा रहे हो। In case you are able to save rupees three hundred within the next month, you can buy a game box, but then you would not be able to buy a sports shoe after three months. देखो, अगर आपने एक महीने में तीन सौ रुपये जमा कर लिए, ठीक है, और मान लो अभी कौन सा मंथ चल रहा है, अभी अक्टूबर चल रहा है, राइट। तो अभी मैं बोल रही हूँ कि फर्स्ट नवंबर को मुझे गेम बॉक्स खरीदना है जिसके लिए मुझे तीन सौ रुपये की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। और एक मेरा दूसरा गोल ये है कि मुझे अगले तीन महीने में एक स्पोर्ट्स का शू खरीदना है जिसके लिए मुझे नौ सौ रुपये की ज़रूरत पड़ेगी। बट अगर मैं एक नवंबर को ही तीन सौ रुपये उन जूतों पर खर्च कर दूंगी तो अगले तीन महीने में मेरे पास नौ सौ तो नहीं बचेंगे, कितने बचेंगे? छः सौ बचेंगे। तो will you be able to achieve your this goal? आप क्या अपना ये वाला जो गोल है उसको अचीव कर पाओगे? नहीं, ठीक है। मे बी आपको आपकी लॉटरी लग जाए तो आप कर सकते हो, बट अगर नहीं हुआ तो ज़्यादा चांसेस यही है कि नहीं होगा, है ना। तो आपको कुछ और टाइम लग सकता है। But otherwise you may decide not to buy the game box and buy the sports shoe after three months if you feel you can save enough. और आप ऐसा भी कर सकते हो कि आप गेम बॉक्स को नहीं खरीदो और अगले तीन महीने बाद स्पोर्ट्स शू खरीदो।
और you may decide to buy a game box of lesser value. और आप क्या करोगे, या फिर देखो आपके पास कुछ ऑप्शन है, या तो आप गेम बॉक्स खरीदो ही मत, या फिर खरीदो पर सौ रुपए से थोड़ा कम का खरीद लो, एंड जो रिमेनिंग मनी है उसको स्पोर्ट्स शू के पैसे में जोड़ दो, तो आपके पास फिर स्पोर्ट्स शू के लिए भी पैसे आ जाएंगे एंड गेम बॉक्स के लिए भी पैसे आ जाएंगे। You must use your decision making skills and information available with you to make a plan on which of your goals you want to achieve. मतलब आपको क्या करना है, अब आपको अपनी डिसीजन मेकिंग स्किल्स को लगाना है और information जो भी आपके पास है उसको लगाना है, उसको लिख लिख कर देखना है, फिर काटना है कितने रिसोर्सेज मेरे पास हैं, कितने वांट्स हैं मेरे। और देखो क्योंकि रिसोर्सेज हमेशा लिमिटेड ही होते हैं, वो हमेशा ऐसा नहीं होगा कि आपके पास हमेशा ही बड़े सारे रिसोर्सेज हैं जिसको आप जिससे अपने गोल्स को अचीव कर पाओ। वांट्स हमेशा ज़्यादा होती हैं और रिसोर्सेज हमेशा ही कम होती हैं, ठीक है ना। तो उसके लिए आपको हर बार यही करना होगा कि आप लिख के रखो, आप एक information को एनालाइज करो कि आपके पास क्या चीज़ें हैं और क्या चीज़ें नहीं हैं। You need to decide on the pros and cons of each goal and arrive at a decision. Once you decide which goals to work towards now and which ones will have to wait. अब आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि देखो मेरा कौन सा गोल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसको मुझे अचीव करना है, और कोई अगर ऐसा है कि इसको मैं छोड़ सकता हूँ या सकती हूँ तो आप उसको छोड़ सकते हो। You have started to put your plan in place. The key is making sure, the key is making sure you have enough money to achieve your goal in the end. कि जो इस पूरे मुद्दे की जो बात है वो यही है कि आपके पास इतना इनफ मनी हो कि आप अपने फाइनेंशियल गोल को अचीव कर पाएं। For this you need to save money regularly as planned, otherwise your goals would be difficult to meet. और ये गाइस मैं आप लोगों को भी बोलूँगी, अगर आपको पॉकेट मनी मिलती है या नहीं भी मिलती है, ठीक है, कुछ बच्चों को नहीं मिलती है, बट जिनके भी पास थोड़ा सा भी अगर पैसा आता है, I am not saying कि उसको सब कुछ छुपा के रख लो, दबा के रख लो, एंजॉय भी करो, बट कुछ कुछ पैसा ना अभी से सेव करो, क्योंकि बाद में क्या होगा, आपको अभी भी ऐसा लगता होगा कि चीज़ों की ज़रूरत है पर मुझे कोई दे नहीं रहा है ना। तो इसके लिए आपको सेविंग करना बहुत ज़रूरी है। तो यहीं पर ही हम क्या करेंगे, इस वीडियो को फिनिश करेंगे। इसके आगे का जो पार्ट है हम वो नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thank you so much for watching till here. Channel को subscribe कीजिए, वीडियो को like कीजिए एंड share कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। एंड गाइस नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना नहीं भूलें, क्योंकि उससे ही आपके पास मेरी वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट्स आएंगी। So thank you, will meet in next video. Bye bye.